नमस्कार, मैं हूँ लीला। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज का विषय है बुधवार व्रत की कथा, भगवान श्री गणेश जी की कथा। अगर आप भी बुधवार का व्रत करते हैं तो भगवान श्री गणेश जी की कथा अवश्य सुने। इस कथा को सुनने मात्र से ही आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी और आपके सब काम होने लगेंगे। अब शुरू करते हैं बुधवार व्रत कथा। एक बार गणेश जी महाराज एक सेठ के खेत से निकल रहे थे तो उनके हाथ से अनाज के बारह दाने टूट गए। तभी गणेश जी के मन में विचार आया कि मेरे हाथ सेठ का नुकसान हो गया तो मैं सेठ जी के जहाँ बारह वर्ष तक नौकरी करूँगा। श्री गणेश जी महाराज सेठ जी के जहाँ बारह वर्ष तक नौकरी करने लगी। एक दिन सेठानी नीचे बैठ के राख से हाथ धोने लगी। तब श्री गणेश जी महाराज ने सेठानी का हाथ पकड़ लिया और हाथ को मरोड़ कर राख छीलनी और मिट्टी से हाथ धुलवा दिए। सेठानी सेठ जी से बोली कि जय कैसा नौकर रखा है, इसने मेरे हाथ से राख फिकवा कर मिट्टी से हाथ धुलवा दिए हैं। सेठ जी ने गणेश जी को बुलाया और बोले, क्यों रे गणेश जी, तूने सेठानी का हाथ क्यों मरोड़ा? तब ही श्री गणेश जी महाराज ने कहा कि मैंने तो इन्हें सीख दी कि राख से हाथ नहीं धोआ करते। राख से भी कभी हाथ शुद्ध हुए हैं क्या? राख से हाथ धोने से घर की रिद्धि सिद्धि चली जाती है और मिट्टी से हाथ धोने से घर में रिद्धि सिद्धि आती है। सेठ जी सेठानी से कहने लगे कि गणेशिया बात तो सही कह रहा है। कुछ दिनों बाद सेठ सेठानी कुंभ के मेले में नहाने गए तो उन्होंने गणेशिया को भी साथ ले गए और सेठ जी बोले कि जा गणेशिया सेठानी को नहाने ले जा। सेठानी किनारे पर बैठकर लोटे से नहाने लगी। जय देखकर गणेश जी ने हाथ पकड़ा और आगे नहलाने ले गए। नहाने के बाद जब घर आए तो सेठानी ने सेठ जी से कहा कि जे गणेशिया ने मेरा हाथ पकड़कर आदमियों के बीच में से मुझे ले गया और आगे नहला कर ले आया। सेठ जी ने गणेशिया से बोला कि क्यों रे, ये सब क्या है? तब गणेश ने कहा कि किनारे पर बैठकर लोटे से कौन नहाता है, इसलिए मैंने सेठानी जी को आगे नहलाने लेकर गया, जिससे अगले जन्म में अच्छा राजपाट मिलता है। सेठ जी ने सोचा कि जय गणेश बात तो सही कह रहा है। एक बार सेठ जी हवन करवा रहे थे। उन्होंने गणेशिया को बोला कि जा सेठानी को बुला ला। तो गणेश जी ने देखा कि सेठानी ने काले रंग के वस्त्र पहने हैं। तो गणेश जी ने वह वस्त्र बदलने को कहा तो सेठानी को गुस्सा आ गया और वह कमरे में ही रही। तो सेठ जी ने सोचा कि सेठानी अभी तक नहीं आई तो वह खुद गए। वहां सेठानी ने सेठ से कहा कि मुझे जय गणेशिया हर बार टोकता है, अब बोलता है कि काले वस्त्र क्यों पहने हैं। सेठ जी ने गणेशिया को बुलाया तो गणेशिया ने कहा कि हवन में कोई काले कपड़े नहीं पहनता है और शुभ कार्य में काले वस्त्र नहीं पहनते।
इसलिए मैंने सेठानी को लाल रंग के वस्त्र पहनने को कहा है। सेठ जी ने कहा, अरे गणेशिया, तू तो बहुत अच्छी और सही बात करता है। एक दिन सेठ जी पूजा कर रहे थे तो सेठ जी गणेश जी की मूर्ति लाना भूल गए। तो उन्होंने गणेशिया को कहा कि जा गणेश जी की मूर्ति ले आ। तो गणेशिया बोला कि मूर्ति की क्या जरूरत है, मैं ही पूजा में गणेश जी के स्थान पर बैठ जाता हूँ। इतना सुनते ही सेठ जी को बहुत गुस्सा आया और बोले कि जय क्या बोल रहे हैं? गणेश जी बोले कि मैं सच बोल रहा हूँ। तो इतना कहते ही वह अपने असली रूप में आ गए। सेठ सेठानी जय देखकर बहुत खुश हुए और उन्होंने गणेश जी की वंदना की और गणेश जी अंतर्ध्यान हो गए। रात में सेठ सेठानी बात कर रहे थे कि हमने गणेश जी से नौकर की तरह काम करवाया है, हमें पाप लगेगा। इतना कहकर वह सो गए। रात को सेठ सेठानी के सपने में श्री गणेश जी आए और बोले कि मेरे हाथ तुम्हारे खेत में अनाज के बारह दाने टूट गए थे, इसलिए मैंने बारह वर्ष तक तुम्हारे जहाँ नौकरी की, तुम्हें कोई दोष नहीं लगेगा, तुम्हारा कल्याण हो। बुधवार व्रत कथा का महत्व। जिस दिन सेठ जी पूजन कर रहे थे उस दिन बुधवार था। तब से बुधवार के दिन गणेश जी का व्रत रखते हैं और जो कोई भी बुधवार के दिन गणेश जी का व्रत रखते हैं, गणेश जी उन सभी की मनोकामना पूर्ण करते हैं और उन्हें बुद्धि प्रदान करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.